भारत के प्रतिष्ठित संस्थान से UPSC पास करना मजाक नहीं है, मगर जमशेदपुर की बेटी ने जमशेदपुर ही नहीं पूरे Jharkhand का गौरव बढ़ाया है। स्वाति शर्मा हमारे साथ हैं, जो 17वां Rank ला करके Jharkhand का जो मान बढ़ाया है। उनसे हम सीधे बात करते हैं कि आखिर 17वां Rank लाने के पीछे का मेहनत कितना था और उनकी अपनी जो लगन थी वो कितनी थी। आप कितना प्रयास किए और आपके परिवार के लोग कितना प्रयास किए इस Rank तक आने में?
तैयारी जब शुरू की थी तब थोड़ा आसान लगता था, पर जब स्टार्ट हम सिलेबस पढ़ते हैं, बड़ा सिलेबस है, बहुत सारी बुक्स हैं पढ़ने के लिए, तो जैसे जैसे हम पढ़ते जाते हैं वैसे वैसे पता चलता है कि शायद और ज़रूरत है मेहनत की, और ज़रूरत मेहनत की। धीरे धीरे करते करते फिर एक टारगेट सेट होता है तो फिर चीज़ें कंप्लीट होती जाती हैं। साथ ही पारिवारिक माहौल काफ़ी अच्छा रहा, सबने बहुत प्रोत्साहन दिया, तो फिर मेहनत अच्छी हो गई।
दिल्ली किसी आप इंस्टीट्यूट को ज्वाइन किए थे या फिर सेल्फ स्टडी के बाद ये मुकाम हासिल कर पाई?
दिल्ली में टेस्ट सीरीज़ वगैरह के लिए गई थी, क्योंकि हमारे जमशेदपुर में वो चीज़ अवेलेबल नहीं है। जैसे वहाँ पे वीकली मॉक्स होते हैं, वो चीज़ हमें यहाँ पे अवेलेबल नहीं हो पाती है। इस वजह से मुझे दिल्ली जाना पड़ा था। कोई इंस्टीट्यूट में मैंने अपना एनरोलमेंट नहीं कराया था।
उम्मीदें थी कि 17वां Rank ला पाएंगे आप और Jharkhand में टॉप हो जाएंगे?
इस Rank इस साल की तैयारी के हिसाब से मुझे उम्मीद थी कि मेरा लिस्ट में नाम होना चाहिए, पर 17 Rank अपने आप में काफ़ी उम्मीद से बढ़कर मिल गया है।
कैसे मुमकिन हो पाया?
I think 3 साल की जो मेहनत थी, लगातार प्रयास किए हैं मैंने, वो मेहनत ही है। सही तरीके से पढ़ना, दिन रात बुक्स में देना, थोड़ा सा अपनी चीज़ों को रिस्ट्रिक्ट करना ताकि एक्स्ट्रा टाइम निकाल सकें चीज़ों को कवर करने के लिए, टेस्ट लगाना, उनका एनालिसिस करना, वही सारी चीज़ें काम की हैं।
परिवार के लोग या फिर फ्रेंड सर्कल से कितना मदद मिला, या फिर कोई ऐसा टीचर इस मुकाम तक पहुंचाने में आपके साथ लंबा समय निभाया हो?
प्रोत्साहन तो मुझे मेरे स्कूल के टीचर्स ने ही दिया था कि तुम्हें ये एग्ज़ाम एक बार लाइफ में ट्राई करना चाहिए। जर्नी के दौरान कोई ऐसा स्पेसिफिक टीचर की हेल्प मुझे नहीं मिल पाई, पर फ्रेंड्स काफ़ी अच्छे मिल गए थे जो साथ में तैयारी कर रहे थे, तो उनकी वजह से काफ़ी खामियां खुद में पता चल जाती हैं, तो उसकी वजह से काफ़ी मदद मिली।
कब सोचे कि UPSC करना है और क्यों?
टीचर्स की तरफ से इंकरेजमेंट मिला था कि ये एग्ज़ाम है, तो इन एग्ज़ाम को फिर जाना परखा थोड़ा, तो इंटरेस्ट बढ़ गया एग्ज़ाम में, तो फिर मैंने इस एग्ज़ाम की तैयारी चालू की। उसके बाद पता चला कि बहुत बड़ा एग्ज़ाम है, काफ़ी चेंजेस ला सकते हैं हम society में इसके थ्रू, इस वजह से जो डिटर्मिनेशन है वो बना रहा है इस एग्ज़ाम के लिए।
क्या चेंज लाना चाहती है समाज में, क्या सोच बना है आपका? चूँकि आप पढ़ के आई हैं यहाँ तक, 17वां Rank आया है, तो कुछ तो ऐसा विज़न होगा कि समाज को बदलना है, कैसे बदलना है, क्या बदलना है?
समाज में सबसे पहले आ, मुझे लगता है कि ज़रूरत है कि हम आ, जो हमारी शिक्षा है, जो हमारी एजुकेशन सेक्टर है, उस पर काम किया जाए। Jharkhand में ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि क्वालिटी एजुकेशन नहीं है। स्कूल्स हैं पर वहाँ पे सही तरीके की टीचर्स नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। साथ ही मेडिकल कॉलेजेस की भी कमी है, इंजीनियर्स की भी कमी है, वो क्वालिटी नहीं है जो होनी चाहिए, तो उसके ऊपर मैं काम करना चाहूँगी। दूसरा, विमेन एम्पावरमेंट के ऊपर भी मैं काफ़ी काम करना चाहूँगी।
कोई टिप्स छात्रों को जो UPSC की तैयारी करते हो या फिर अन्य एग्जाम की तैयारी में जुटे हो, ऐसा कोई टिप्स देना चाहेंगे चूँकि आपने बहुत मेहनत किया है?
टिप तो बस यही रहेगी कि अगर आपने कोई सपना देखा है, अगर आपको लगता है कि आप उसके काबिल हैं तो उसे छोड़िए मत, उसके लिए तैयारी करते रहिए। हार होती है पर अपनी हार से सीखना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ना कि उस हार से हार मान जाना।
किसी भी बेटी की कामयाबी के पीछे उसकी माता जी की बहुत बड़ी हाथ होती है। क्या मानती है माता जी आपकी आपके पीछे कितना खड़ी थी, कितना सपोर्ट करती रही है दिल्ली जाने तक?
मेरी माता पिता दोनों का ही बहुत सपोर्ट रहा है। जैसे बाकी घरों में शायद आजकल हम देखते हैं कि लड़कियों को उतना मौका नहीं मिलता, पर मेरे मेरे माता पिता ने मुझे पूरा मौका दिया है। मेरी पढ़ाई में कभी कोई डिस्टर्बेंस नहीं आई थी। मैं जितने टाइम तक पढ़ना चाहती थी वो मुझे देती थी। घर का अच्छा खाना, अच्छा माहौल की वजह से भी बच्चे की पढ़ाई पे काफ़ी फ़र्क पड़ता है। तो
माता जी क्या बोलेंगे, बेटी आपकी टॉप की है पूरे Jharkhand में?
मैं तो बहुत खुश हूँ कि मैं टॉप की है, घर के साथ साथ देश का भी नाम रोशन किया इसने। मुझे खुशी हो रही है कि मेरी बेटी इस काबिल है कि आज हमें इतना मुकाम हासिल हो रहा। आप जैसे लोग हमारे इंटरव्यू ले पा रहे हैं। हमने तो कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि हमारी बेटी हमें इस मतलब तक पहुँचा सकती है।
सबसे पहले बात तो ये कि जब मैं सेना में कार्यरत था और हर जगह हर राज्य जो घूमा हमने देखा तो हमारे दिल में भी चाह था कि कभी ना कभी अपने बेटे या बेटी को किसी एक अच्छे मुकाम पे पहुंचाऊंगा। तो मेरी बेटी को जब टेंथ की तो हमने बोला बेटा क्या तुम्हारा स्कोप है? बोली पापा मैं लॉयर बनूंगी। तो हमारी बेटी ने पहले लॉयर बनने के लिए, फिर जो हमारा ए I L है Chandigarh army institute of law, तो वहाँ के लिए तो फिर क्या है कि नहीं पढ़ी, बोले नहीं लॉ नहीं बनना है। फिर अपना ट्वेल्थ कंप्लीट की तो इसके स्कूल में एक प्रोफेसर आते थे डॉक्टर जाकिर हुसैन, जो कि इसकी गाइडलाइन दिए, बोले कि बेटा सब कुछ यही नहीं है, कुछ सिविल सेवा परीक्षा भी है, उसके बाद चेक करके देखो तुम। तब से मेरी बेटी पढ़ी और देखी तो उसको थोड़ा उसके अंदर अनुभव हुआ और जागृत महसूस की और तब से मेरी बेटी उसको तैयारी में लग गई। और फिर मेरे से बोली पापा ये करना है, बोला करो, मेरा काम है तुमको फाइनेंशियल सिर्फ मदद करना, बाकी तुम जो करोगी समझदार हो, अपने लाइफ के, के लिए अच्छी करोगी। तो बस हम एक हर खुशी के तो सर कोई लिमिट सीमा नहीं है कि कितना खुशी है, लेकिन हाँ खुशी है, बहुत ज़्यादा खुशी है।
अब कितना खुशी है 17वां Rank लाई है, इसके लिए कितना खुश है? झारखंड टॉप
17वां Rank लाई, ये तो बहुत मतलब कि एक अचीवमेंट की बात है पूरे हमारे झारखंड जमशेदपुर वासियों में जो भी यहाँ रह रहे हैं, उन्होंने देखा सुना जो भी। और पहली बात है हमें, हम और मेरी फैमिली को इतना कंफर्म था कि Rank लाएगी, लेकिन इतना बड़ा Rank लेके आएगी ये इतना हम लोग को कॉन्फिडेंस नहीं था। वो तो रिजल्ट आने के बाद पता चला कि हाँ।
खास करके स्वाति शर्मा बताती है कि UPSC एग्ज़ाम को परीक्षा पास करने के पीछे और आईएएस बन करके झारखंड में ही पोस्टिंग लेना है, उसके पीछे का मुख्य कारण है समाज में बदलाव लाना है, शिक्षा एजुकेशन पे काम करना है और समाज को उस ऊंचाई तक पहुंचाना है जहां कोई भी बच्चा पढ़ाई के लिए दूसरे शहरों में न भटके और गरीब का बच्चा भी जो है UPSC का परीक्षा पास कर सके। अपने सहयोगी नवीन प्रधान के साथ इंद्रजीत सिंह, Samachar Plus, जमशेदपुर।